Hey guys, welcome back, कैसे हो आप लोग, दूसरों इस वीडियो में सबसे पहले बात करेंगे Bitcoin के बारे में, कि Bitcoin में फिलाल किस परकार का moment आपको देखने को मिल सकता है, और अभी जो Bitcoin में downfall देखने को मिल रहा है, गिरावट जो देखने को मिल रहा है, किस वज़ा से Bitcoin में गिरावट ये भी बताएंगे, और फिलाल क्या कहां पर support दीख रहा है Bitcoin में, और अगर ये support जोन break होता है, तो next support जोन कहां बनेगा, और कहां पर आप future trade भी प्लान करोगे, जिससे quickly profit बना पाऊ Bitcoin से, तो सब कुछ इस वीडियो में explain करने वाला हूँ, तो वीडियो को ध्यान से देखना आप सबसे पहले आपको समझना ये है कि ये जो coin में आपको बता रहा हूँ, ये किस परकार की investor के लिए, अगर आप safe investor है और safe जगा investment करना चाते तो जो मैं इस वीडियो में जो coin में उताने वाला हूँ, इस पे आप बिलुकुल consider मत करो, इसको ध्यान मत दो, अगर safe investment करना ह तो आप always you should go with Bitcoin, Ethereum, BNB, Solana जैसे coin में आप top fundamental coin में investment करेंगे, लेकिन अगर आप risky trader है, risky investor है और essay coin में आप invest करना चाते हो, और essay coin में invest करके आप 100 और रिस्क लेना चाते हो, तो तभी आप essay coin में investment करना, otherwise आप risky trader नहीं है, risky investor नहीं है, तो बिलुकुल भी investor नहीं करना, ठीक है, अगर मेरे बारे में बात करेंगे, तो मैं risky investor हूँ, लेकिन risk लेने के लिए एक special fund में रखता हूँ, ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा capital ऐसे ही coin में, ऐसे ही risky coin में invest करते हैं, बिलुकुल नहीं, एक अलग fund में रखता हूँ, जैसे कि total capital का 10% ऐसे risky coin में invest करने के लिए रखता उसी में से थोरा थोरा investment ऐसे risk, risky coin में invest करके risk लेता हूँ, यह मेरा होगे, तो अगर आप risky trader है, risky investor है, अगर आप risky investor है, तब इन सभी coin को आप देखना, अब यहाँ पर मैं आप बता दोता हूँ कि जितने भी coin अगर बताया जाता है na risky token, तो risky token यह ज़रूरी नहीं कि जितने बड़ा profit बना सकते हैं, अगर 50% नहीं भी किया, 50% से भी ज्यादा जो है unperform रहा गया coin, मानलो कि 10 में से 7 coin परफॉर्म नहीं किया, 3 coin परफॉर्म किया, तब भी आप आपको बड़ा ही reward मिलेगा, तब भी बड़ा profit में ही रहोगे, अगर 3 के जगा 2 भी perform करेगा, तब भी आ profit में रहोगे, क्यों, क्योंकि यह ऐसे coin है, कि अगर उसमें से 1 coin भी perform कर गया ना, तो वो easily 50x, 100x चला जाएगा, अब imagine करें, कि अगर सब में equally आपने 100-100 रुपया लगाएं हैं, और 1 coin 100x का growth लेता है, तो देन वो 10,000 कर देगा, आपका 100 रुपया का 10,000 कर देगा, अब बा 10,000, लेकिन 10,000 सिर्फ एक coin perform करके 10,000 कर दिया, तो ऐसी आपको calculate करके समझना पड़ेगा, और सारी coin कभी perform नहीं करते, इसलिए कि जो भी coin में बता रहा हूं, कि उसको अपने end से analysis करने के बाद ही मैं आप लोगों को बताता हूं, और इसमें जब भी investment करना तो equally रूप से कर करना, ऐसा नहीं कि किसी में हम 50 डॉलर लगा रहें, तो किसी में 100 डॉलर लगा रहें, और किसी भी coin को देखकर आपको bullish बिल्कुल मता होना है, अगर आप सोचो कोई कि ये 100% जो है, आपको 100x का reward देगा, तो ऐसा लेकर, ऐसे सोच कर तो कभी investment नहीं करना है, तो ये point clear होना चाहिए, अब चलो, screen पे सबसे पहले बात करेंगे, bitcoin के बारे में, और उसके अलावे 7 coin, जो अच्छा गासा मुझे लग रहा है, इस bull cycle में perform कर सकते हैं, और वीडियो दूसों पसंद आए न, तो वीडियो को लाइक करना, और चैनल को दूसों सब्सक्राइब नहीं कर रख यहाँ पर आप देखोगे दूसों, जो लास्ट हमने ट्रेड दिया था bitcoin का, याद होगा कि 67,600 डॉलर के हम मैंने entry करवाया था future में, और जो लोग यहाँ पर entry किये होंगे, साब सब मैंने वीडियो में बदाया था, 67,600 डॉलर के नीचे अगर price आता है, तो यहाँ पर entry प् यह 4.7% pump किया, क्यानि 10x के हिसाब से 47% का profit यह दिया, कुछ लोग 30% पर profit बोग किया होंगे, तो कुछ लोग 40% पर profit बोग किया होंगे, लेकिन यह मेरा जो ट्रेड है 47% तक का आपको profit बोग करने का मौकत दिया, इसलिए गाता हूँ कि अगर आप वीडियो को ध्यान से द आना है, 67,500 पर repeat होना है, फिर से दुबार आना है, इसकी possibility पहले सा था मेरे TA के accounting, और वही चीज हुआ है, हलाकि इसके सासद मार्केट में कुछ negative news भी है, तो कुछ लोग panic selling की होंगे, या इसको कुछ और आप समझ रहे होंगे, लेकिन यह मेरे TA के accounting ऐसा होना था, क्योंकि मार्केट में momentum देने के लिए, यानि rally करने के लिए, नीचे की liquidity को लेना कमपोसरी है, तो liquidity लेने के purpose से, यहाँ पर market बापस नीचे आया, इस zone पर trigger किया, अब मेरे TA के accounting जो है, नॉर्मल कंडिशन में, यहाँ होना क्या चाहिए, कि यहाँ से continue यह rally करना चाहिए, यह continue rally अब ही के current TA के accounting जो है, यही है कि यहाँ से एक और new high बन सकता है, यानि इस high को break कर सकता है, ठीक है, इस high को break करके और price उपर जा सकता है, तो फिलाल यह है, तो perfect जगा आ चुका है, लेकिन यहाँ जो है आप देखोगे ने, साथ में negative news है, तो अगर उस negative news का impact अगर पड़े, तो हो सकता है, यह zone break कर सकता है, नीचे जा सकता है, अगर नीचे जायेगा, तो आपका perfect entry बनेगा, 65,000 डॉलर पे, क्योंकि यह next support यही बनेगा, अगर यह zone break होता है, तो next support आपका बनेगा 65,000 डॉलर पे, यह जो zone है, 67,000 डॉलर से 67,500 डॉलर जो है, यह perfect support जो ने है फिलाल डॉलर पे आता है तो देन वहां से आप फिर से long open कर सकते हो तो फिलाल bitcoin में ये update है और इसके अलाबे मैं बता दो कि कुछ लोग बात करें कि यहां panic selling हुगा है तो क्या इसका impact है market पे या आगे पड़ेगा या नहीं पड़ेगा इसकी बात करते हैं तो इसके लिए आ जाते है ट्वीटर पे तो यहां आप देखोगी मैं अब अलरड़ी एक गंटे पहले update किया था कि BTC का support जो आपको कुछ इस price पर देखने को भी लेगा 67,000 डॉलर से 67,500 डॉलर पे अगर यह break होता है तो देन 65,000 डॉलर पे next support बनेगा और इसके सासा तो यह ऐसा क्यों होगा क्योंक हो सकता है अब देखों MTGOX का क्या मामला है MTGOX जो है 90 सॉरी 9 billion dollar का bitcoin जो है एक wallet में transfer किया है repayment plan से यानि करीब करीब जो है 1,40,000 से ज्यादा का bitcoin जिसके कीमात 9 billion dollar का है इसको किसी wallet में transfer किया MTGOX अब MTGOX क्या है जिनको नहीं पता है जो new user है हाल फिला क्रिप्टो में आये तो bitcoin exchange हुआ करता था MTGOX जो 2014 में close हो गया उसमें बड़ी hacking होई थी एक बहुत बड़ी मात्रा में bitcoin hack कर लिया गया था तो उसी time 2014 में MTGOX completely shut down हो गया था यहाँ पर इस exchange पर जो creditor थे जो bitcoin को दे रखे थे उनको repayment करने के लिए bitcoin लोटाने के लिए यहाँ पर 90 million dollar का bitcoin यानि करीब क एसा नहीं हो सकता है क्यों नहीं हो सकता है सबसे पहला point कि यह जो 144000 bitcoin है यह repayment तो किया जाएगा लेकिन यह एक साथ या इसी महीने में या जून महीने में नहीं होने वाला एक साथ नहीं होने वाला repayment जिसको धिरे धिरे करके 31 October तक में सभी को repayment होगा तो अभी से बहुत time धीरे धीरे जब किसी को repayment किया जाएगा और selling भी होता है तो बहुत ज़्यादा market में impact नहीं पढ़ेगा पहला number ठीक है तो impact पढ़ने के possibility come है क्योंकि धीरे धीरे करके सब को repayment होगा एक साथ नहीं होगा दूसरा बात कि अभी जो bull cycle चल रहा है इस bull cycle में जिसको भी bitcoin मिलेगा अब उसको समझें वो bitcoin क्यों sale करेगा सेल करने के उसके पास कोई region है नहीं है अभी इस time वो भी bull cycle में जब bitcoin का ETF आ चुका है और ऐसे time बे हर कोई जानता है कि अभी market rally करेगा तो इस time जिसको bitcoin मिलेगा वो sale करेगा ही नहीं बलकि उसको hold करेगा तो यह सारे bitcoin की selling नहीं देखने को मिलेगा जिसके बज़ा से जो है न market में कोई भी impact इसका नहीं पढ़ने वाला है temporary panic selling FOMO में लोग आकर अपना reaction दे तो अलग चीज है ठीक है ऐसे कोई selling नहीं होने वाला है यह perfect zone है जहां से market जो है उपर जा सकता है in case कि अगर यह break होता है तो आप तयार रहना 65,000 डॉलर पी यहां आएगा दिन आपकी entry बनेगी ठीक है clear है point is clear अब चलो बात करते हैं कि 7 ऐसे coin जो high risk high reward वाले token है लेकिन reward बहु होगे इस वीडियो में मैं पहली बता चुका हूँ और यह आज नहीं बलकि 4 मई को मैंने यह video upload किया था 0.17 डॉलर पे मैंने आप लोग सजिस्ट किया था अभी price चल रहा है 0.26 डॉलर हलाकि इससे उपर ही price है थोरा सट अभी नीचे आया है इससे कहीं जादा उपर चल रह होंगे अच्छा खासा लोग profit में चल रहे होंगे मायरो में जो उस price में खरी दिया होंगे एक गिन में कर रहा हूँ कि इसमें chances ज्यादा है अभी rally करने का करेंड में प्राइस ज्यादा है 0.26 डॉलर मार्केट का आप देखोगे 250 मिलियन डॉलर के करीब में मोस्ट इंपोर प्राफिट दे सकता है तो इसको चाहिए आप consider कर सकते हो और major exchange पे जो है यह list है Binance को छोड़कर MEXC पे आप ले सकते हो Bitgate पे है Bing X पे है UB Global, Get.io, CoCoin, Bybit सब पे यह list है तो जहां से आप चाहो खरी सकते हो लेकिन देखो current price से उठाना चाहते हो low amount से आप पगड़ना Better होगा कि इसमें मुझे लग रहा है कि यह retest करके इस trend line पे दुबारा यह आ सकता है जो करीब करीब अगर देखे न तो करीब करीब मान के रुखो कि 0.185 डॉलर पे आ सकता है 0.26 है 0.185 डॉलर पे आ सकता है अगर यहां आ आ जा है तो बिलकुल मच होड़ना Miro को current price से आप लोगो सजेस्ट किया था अब चलो मैं यह भी दिखा देता हूँ यहां देखो कि ब्रेट आपको दिख रहा होगा ठीक है यहां देखेगा ब्रेट दिख रहा है किस price पे दिख रहा है 0.043 डॉलर पे दिख रहा है अभी आप देखरो ब्रेट का price का चल रहा है 0.07 रहा है और यह base के blockchain पे यानि coinbase का अपना blockchain, base blockchain और इस blockchain पे यह token है और जनररी देखने को यह मिल रहा है कि इस blockchain पे बहुत सारे token अच्छा का सा perform कर रहे है जिसमें ब्रेट पे इस bull cycle में अच्छा का सा perform कर सकता है तो इसको आप चाहोगे तो consider कर सकते हो अब यहां पर आते है ब्रेट के चार्ट पे तो देखो दो प्राइस में आपको बता रहा हूँ यह हो सकता है कि यह नीचे रिटेस्ट करिए और एक बर यह प्राइस पे आ जाए अगर इस प्राइस पे मिलता है तो हर हाल में यहां खरीदना है 0.056 डॉलर पे अगर नीचे आकर यहां हेट नही करता है तो देन आपको वेट करना पड़ेगा 0.086 डॉलर पे आता है तब आप खरीदना डे टाइम फ्रेम का चार्ट है लेकिन आपको ध्यान यह देना कि कोई भी कैंडल इस जोन के ऊपर ब्रेक भी करता है और क्लोजिंग भी देता है तब यह खरीदना ऐसे मत खरीदना कि यह गिर कर फिर यह इस प्राइस को हिट कर जागा 0.5 डॉलर पे तो मेरा फिलाल इस ऐसा कुछ एडवाईस है आप सभी के लिए ब्रिट के लिए ठीक है तो इसको आप चाहो तो रख सकते हो एंड नेक्स्ट कोईन है जैस्मी कोईन दोस्तों इसका प्राइस अल रहा है 0 तो आप देखो लोग कितना रैली किया है अच्छा आसा इसमें धच्मेम को मिला रेख अच्छा आसा डेखने से लेकिन इसमें बहुत सरे लोग निगेर तिव सोचंथ सोच रहे होंगे, क्योंकि ये coin जो है jasmine coin, अपने launch के time से आप देखोगे 90%, 99% down में चल रहा है, फिर भी मैं ये coin को suggest कर रहा हूँ, क्योंकि आप देखोगे न, अभी चल रहा है ये 98% token circulation में, लेकिन पहले jasmine coin 98% circulation में नहीं था, बहुत सारे token जो आते है न, starting में जब launch करता है, तो उसका circulation 10%, 12%, 20% ऐसे होता है, तो जो भी coin starting में, बहुत ही less circulation में token होते है न, वैसे token में, मनला risk ही token में भी risk होता है, तो jasmine coin वैसे ही token है था, starting में 10%, 20% ही circulation में था, अब होता क्या है मामला, कि जब token launch होने वाला होता है, तो launch से पहले pre-sale में कई सारे investor को attract करता है, allocation देता ह ठीक है, यानि TGA में participate करवाता है, यानि low price में participate करवाता है, अब इसको ऐसे समझो, कि investor को attract किया जाता है, ये बोलगर, कि इस token को मैं 100% में launch करूँगा, ठीक है, लेकिन मैं अभी आपको 10% में दे दूँगा, ये coin 10% में दे दूँगा, इतना आपको invest करना पड़ेगा, इत investor attract हो जाते है, लेकिन इसके सासा condition भी रखा जाता है, कि 90% token आपका unlock रहेगा, जब token launch होगा ना, तो launch के time में आप सारे token को trade नहीं कर सकते हो, sale, buy नहीं कर सकते हो, बलकि 10% token आपको मिलेंगे, बाकि 90% token unlock करके रखा जाएगा, ये condition होता है, तो जो 10% मिलते है ना, starting में, तो 10 10% मिलता है, और उसके बाद मिलने के बाद generally कहिने के, वो 10% जो है न, 10% 10X के price पे launch होता है, तो उनको investor attract इसली हो जाते है, उनको लगता है, कि चलो, मेरा जो investment है, वो तो निकल गया, अब होता है, यहाँ पर क्या है, कि जब तक token सारे unlock नहीं होते है, तब तक market में, वो ऐसे token में आपको देखने को मिलेगा, देखें, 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 करके selling, continuously selling देखने को मिलता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को मन में यह डर होता है, कि अभी major chunks of token जो है, अभी unlock होना है, जब वो unlock होगा, तो सभी लोग sale करेंगे, इसलिए क्योंकि वो होंगे, जब बाबजूद भी उसके अंदर price में गिरावट continuous की देखने को मिलता है, ऐसे कई सारे token का example है, कई सारे token आप देखोगे 5-6 मैने तक continue गिर रहा है, गिर रहा है, लेकिन जैसे ही सारे token circulation में आ जाते है, उसके बाद वही token जो है, suddenly 5x, 10x, उससे कहीं ज़्यादा rally दिखा देता तो ऐसा case है, जैसमी के साथ, और जैसमी 99% से ज़्यादा गिर गया था, लेकिन पिछले कुछ महीने में आप देखोगे, जब total token 98% token circulation में आ गया है, तो उसके बाद आप देखलो कितना बड़ा rally कर चुका है, 500% का यह moment अलड़ी दे चुका है, इसको आप रख सकते हो अपन पर आके यह rate test कर सकता, अगर यह दुवारा rate test करने के लिए यहाँ आए, यह इसके नीचे आए, इस trend line पर अगर rate test करने के लिए आए, तो यहाँ अगर करोगे na catch, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, तो एक बार wait करो कि कुछ candle day time frame पर continue green बना है, तो एक बार rate test करने तो, अ को बहुत अच्छा perform करता हुआ देखेगा इस bull cycle में, और यहाँ आप देखोगे यह 1 billion dollar के करीमें, इसका market cap है, 100% token जो है, circulation में है, और possibility है कि यह इस bull cycle में perform करेगा, और यह ton, telegram का ton, जो blockchain है, उस blockchain पर यह list है, note coin, तो इसको चाहोगे, आप रख सकते अपने portfolio में, लेकिन यह इंटरी कैसे प्लान करेंगे, तो TA के cording अगर देखे, TA के cording देखे, तो इसमें मैं अभी देखूँगा कि इसमें एक proper retest, अभी price तो pump कर रहा है, ठीक है, लेकिन यहाँ खरीदना के आयना है कि थोरा सा अब risky होगा, अगर इसके अंदर एक बार retest करें, और फिलाल अभी जो चार्ट है, उसके cording, इसके candle के loco breaker के नेचे आता है, और कुछ यह price पे आता है, 0.007$ पे आता है, then यहाँ catch करोगे, तो फिर एक बड़ी से moment, बड़ी से rally आपको मिलताएगा, note coin में, और बड़ा profit आप बना सकते हो, तो इसको आप plan करना है, एक retest का wait करना है, ठीक है, और अगर जो नहीं wait करना चाते है, current price पे low fund से आप चाहोगे, तो इसको catch कर सकते हो, तो यह हो गया, note coin भी major exchange पे available है, सभी exchange पे, Binance पे भी available है, तो आप इसको वहाँ से भी खरी सकते हो, next coin है दोस्तो book of meme, इसको आप खरी सकते हो, book of meme में बहुत अच्छा perform पहले भी किया है और यह अभी आगे और कर सकता है, यह 1 billion dollar के करीब में इसका भी market cap है, 100% token circulation में है, सुलाना के blockchain पे भी है, major exchange पे यह list है, तो इसको आप चाहोगे, खरी सकते हैं, और chart के recording आप देखोगे, मैंने पहले भी बताया था, कि इस support zone, इस resistance zone के उपर अगर निकलता है, then आप इसमें entry सही बन सकती है, next जो coin है दूसरों, यह है Mew, cat in a dogs world, जो meme category का coin है, risk, sorpia, तो reward कुछ भी हो सकता है, बड़ा सा reward मिल सकता है, market cap, 350 million dollar के करीब मार्केट cap है, 100% token circulation में है, सुलाना के blockchain में है, इसमें भी मुझे लग रहा है कि, ऐसे token है, जिसमें मैं sorpia का risk ले सकता हूँ, 10,000 reward कीई, तो इसको मैं अपने portfolio में मैं भी खरीद रखा हूँ, अगर आपको लगता है, अपने according तो इसको भी आप रख सकते हो, कहां कहां यह list है, तो major exchange पे यह list है, सभी exchange में आप देखने को मिल जाएगा, Bitgate, BingEx, MEX सभी exchange में सिर्फ Binance को छोड़ कर, तो आप इसको रख सकत तो next coin है, meme coin, ठीक है, तो यह meme coin है, आज आप यह देखेंगे, one day में 6% के rally इसने दिखाया है, और 550 million dollar का market cap है, circulation में हलाकि यह दिखोगे, बहुत कम circulation में token है, तो थोड़ा यह risky token में है, थोड़ा risky है जरूर, लेकिन इसमें minor, आप minor amount से जो है न, minor fund से यहां entry बनाया जा सकता है, meme coin का, यह भी मुझे लग रहा है कि इस bull cycle में अच्छा का सब perform करेगा, कहां खरी देंगे, तो यह अलड़ी अभी support zone पर retest किया है, और यहां से यह आउपर जो है, rally कर सकता है, बड़ा सा moment दे सकता है, तो अभी भी catch करना सही है, तो इसके अंदर आप चाहोगे, तो catch इ नग主न सही करना आप अपरो है, तो छो हाउ विह कर सकता है, ले उमापा चो उव依ारी प्सक्तिकवारी पन छेरी अव्फोत को फिचित कर दो श्रूब छो पनाना सही है, बबगी कर दो गैसा है, पहा है क outreach। और ऑए मैं यहे जो है। झाल झाल